Hello everyone, how are you? This is lecture number 69। इसके अंदर आज हम डिस्कस करेंगे हमारे पास चैप्टर नंबर 10। चैप्टर नंबर 10 बात करता है of the examination of witnesses, मतलब जो विटनेसेस गवाह आते हैं उसकी जांच पड़ताल और उसका मुआयना, उससे एग्जामिनेशन वर्ड जो है ना, वर्ड एग्जामिनेशन का मतलब है जांच पड़ताल करना, पूछताछ करना। आर्टिकल इसके अंदर डिस्कस करेंगे हम 130, 130 Qanun-e-Shahadat और Indian_evidence_act देखेंगे तो 135 सेक्शन बनेगा। आइए इसकी Bare Reading कर लेते हैं। Order of production and examination of witnesses, मतलब जो भी हम गवाह पेश करते हैं ना, ठीक है, उसको पेश करने का, उसको हमारे पास कोर्ट में पेश करने का जो, जो पेश करने की जो तरतीब होगी ना, ठीक है, वो, ठीक है, और उससे जो पूछताछ करने का जो तरीका होगा, ठीक है, उसके बारे में ये आर्टिकल डील करता है। <clears throat> Order of production, ठीक है, पेश करने की, पेश करने का जो है वो ऑर्डर, ठीक है, मतलब पहले कौन सा किया जाएगा, बाद में कौन सा किया जाएगा, कौन सा किस टाइम जो है पेश किया जाएगा। एंड examination of witnesses, और जो गवाह हैं उसकी, उसकी जांच पड़ताल, इसके बारे में ये आर्टिकल डील करता है। ठीक है, इसमें आपने ये जो हमारे पास टाइटल होते हैं ना कोई भी आर्टिकल्स के, वो आपने बड़ी गौर से देखने हैं, क्योंकि अगर आपने आर्टिकल का टाइटल आपको समझ में आ गया तो आपको पूरा जो है आर्टिकल समझ में आ जाएगा। The order in which witnesses are produced and examined shall be regulated by the law and practice. <clears throat> मतलब जो भी गवाह कोर्ट में पेश किए जाएं या फिर उनसे पूछताछ की जाए तो फिर वो कानून और जो प्रैक्टिस है, जो कोर्ट की प्रैक्टिस है, उसके मुताबिक किए जाएंगे। For the time being relating to civil and criminal procedure respectively, मतलब जो वक्त के मुताबिक जो सिविल और जो हमारे पास अदर साइड, दो साइड्स होती हैं केसेस में, one side is civil and other side is हमारे पास क्रिमिनल। ठीक है, जो सिविल और क्रिमिनल का जो भी प्रोसीजर, जो भी तरीक़ेकार होगा वो अडॉप्ट किया जाएगा respectively. Respectively means separate, severally, अलग अलग से। ठीक है, and in the absence of any such law, और ऐसे किसी कानून की गैर मौजूदगी में by the discretion of the court, तो फिर ये कोर्ट की मर्ज़ी पर छोड़ दिया जाता है कि वो कोर्ट जो है कौन सी मर्ज़ी अपनी अडॉप्ट करे, किस तरीके से वो विटनेस को अपने जो है कोर्ट में पेश करवाए और किस तरीके से उसका मुआयना किया जाए, कौन से आर्डर में उसको पेश कराया जाए, वो कोर्ट की मर्ज़ी होगी। यहाँ तक बात क्लियर है, बहुत सिंपल है। इसको आप और भी जो है बार बार इसकी स्टडी करेंगे तो आपको इसकी Bare Reading समझ में आ जाएगी। अब आर्टिकल चले जाते हैं 131, 131 और Indian_evidence_act के अंदर ये बन जाएगा 136।
ठीक है, बहुत सिंपल है। ये बात करता है judge to decide as to admissibility of evidence, मतलब जो जज है ना वो इस बात को, इस बात का फैसला करेंगे कि ये जो गवाही है, ठीक है, वो काबिल कबूल है या नहीं, मतलब एडमिसिबिलिटी इसकी, वो जो एविडेंस है उसकी एडमिसिबिलिटी है या नहीं है। आ रही बात समझ? When either party proposes to give evidence of any fact, जब कोई पार्टी जो है वो चाह रही हो अपनी गवाही पेश करना किसी हकीकत के बारे में, किसी फैक्ट के बारे में, द जज may ask the party proposing to give the evidence in what manner the alleged fact is proved. तो फिर जज उनसे पूछ सकता है जो पार्टी गवाही पेश करना चाहती है उनसे कि वो किस तरीके से अपना जो ये हकीकत बता रहे हैं उनको साबित करना चाहते हैं। वुड बी रेलिवेंट, तो फिर वो क्या होगा, वो रेलिवेंट रहेंगे। ठीक है, वुड बी, क्या वो रेलिवेंट है या नहीं। एंड द जज शल एडमिट, ठीक है, वुड बी रेलिवेंट मतलब if proved would be relevant, अगर वो साबित हो जाते हैं तो फिर वो रेलिवेंट है, मतलब वो इससे मुतलका हैं। एंड द जज shall admit to the evidence if he thinks that the fact if proved, तो फिर जज जो है वो इस बात को तस्लीम करेगा, ठीक है, कि एविडेंस जो है वो हमारे पास, and the जज शल एडमिट द एविडेंस, तो फिर जज ऐसी गवाही को काबिल कबूल बनाएगा और एडमिट करेगा, तस्लीम करेगा। If he thinks that the fact is if proved, अगर वो कोर्ट सोचे, अगर वो जज सोचे कि जो ये जो हकीकत है इसको साबित कर दी गई है, would be relevant and not otherwise, कि साबित कर दी गई है और ये मुतलका है, मतलब रेलिवेंट है, not otherwise, not otherwise means not irrelevant, relevant है, इरेलीवेंट नहीं है, इसलिए ये पेश की जाएगी। ये सब आर्टिकल टू बात करता है इफ़ द फैक्ट प्रपोज्ड, अगर कोई हकीकत जो है वो हमारे पास पेश की जाए, to be proved is one of which evidence is admissible only upon proof of some other fact, मतलब कोई ऐसी हकीकत कोर्ट में पेश की जाए, हकीकत number A, fact number A, जो कि प्योरली डिपेंड करता हो हमारे पास फैक्ट नंबर बी पर, ठीक है, अरे बस समझिए ये बात कह रहे हैं। Such last, such last mention fact must be proved before evidence is given of the fact first mentioned, ठीक है, तो फिर ये आप कोई एक ए आता है, ठीक है, कोई हमारे पास ए आता है, फॉर एग्जांपल कोई कोई शख्स है एक्स जो कोर्ट में आता है कि ये हकीकत मैं कोर्ट में पेश करना चाहता हूँ, कौन सी? ए, मगर ए हकीकत जो है बी पर एक ऐसा हकीकत में बयान करना चाहता हूँ दो जो कि ये हकीकत दूसरे हकीकत पर दारोमदार रखता है, ठीक है। तो फिर कोर्ट कहेगी कि आप जिस हकीकत पर आपकी ये हकीकत दारोमदार रखती है, डिपेंड करती है, पहले आप इसको प्रूफ करें, ठीक है, लास्ट मेंशन वाले को, ठीक है। आ रही बात समझ? हमने कहाँ पढ़ा था? फर्स्ट मेंशन, अनलेस, जब तक, unless the party undertakes to give proof of such fact and the court is satisfied with such undertaking, जब तक कोर्ट के अंदर वो पार्टी जो प्रूफ करना चाहती है ऐसा हकीकत जो हकीकत दूसरे हकीकत पर दारोमदार रखता हो और कोर्ट कहे आप पहले जिस हकीकत पर ये दारोमदार रखता है ना आप उसको साबित करें, ठीक है, ठीक है, मगर कोर्ट वो पहले वाला भी साबित करने की इजाज़त दे सकता है इस शर्त पर कि आप जो है अंडरटेकिंग दें। अंडरटेकिंग मतलब आप ज़मानत दें कि आप वो फैक्ट भी प्रूफ करेंगे, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हम आर्टिकल हमारे पास sub article three, sub article three, if the relevancy of one alleged fact depends upon an other alleged fact being first proved, मतलब कोई भी ऐसा हकीकत है जो कि दो हमारे पास फैक्ट्स हैं, ठीक है, अलग अलग फैक्ट्स हैं, एक फैक्ट्स जो है दूसरे फैक्ट्स पर जो है डिपेंड करता हो, ठीक है। द जज मे इन हिज डिस्क्रिशन, तो फिर जज की मर्जी है, either permit evidence of the first fact to be given before the second fact is proved, तो फिर जज की मर्जी है कि पहले वो आप फर्स्ट वाला जो है फैक्ट साबित करें या फिर पहले आप सेकंड वाला जो है साबित करें। I require evidence to be given of the second fact before evidence is given of the first fact. समझ में आ गई कि कोर्ट इजाज़त दे सकती है कि आप या तो पहले वाला आप साबित कर दें, ठीक है, जो है सेकंड जो है साबित करने से पहले, ठीक है, या फिर आप जो दूसरा जो आपका हकीकत है वो आप साबित करें पहले वाला हकीकत साबित करने से पहले। बहुत आसान है, आप थोड़ा सा पढ़ेंगे आपको समझ में बात आ जाएगी। अब इलस्ट्रेशन देख लेते हैं हम यहाँ पर। इलस्ट्रेशन ए क्या बात करता है, It is proposed to prove a statement about a relevant fact by a person alleged to be dead. कोई ऐसी गवाही पेश करना चाहता है, कोई ऐसा बयान पेश करना चाहता है जो कि हमारे पास से कोई ऐसा शख्स हो, ऐसी हकीकत पेश करना चाहता है, ऐसी हकीकत पर बयान पेश करना चाहता है जो जिसके अंदर किसी शख्स जो है उसकी डेथ हो चुकी हो, वो मर चुका हो। Which statement relevant under article हमारे पास 146, मतलब डाइंग डिक्लेरेशन रिलेटेड हो। अब डाइंग डिक्लेरेशन आपको पता है, डाइंग डिक्लेरेशन अगर कोई आके देता है, ठीक है, तो फिर डाइंग डिक्लेरेशन में जिसकी डाइंग डिक्लेरेशन वो दे रहा है, तो फिर डाइंग डिक्लेरेंट जो है वो मर चुका है, क्या वाकई वो मर चुका है, ठीक है, आ रही बात समझ, वो साबित करना ज़रूरी है। जब कोई शख्स मरता है, मरते वक्त ही कुछ ऐसा कहकर जाता है, उसके बाद ही उसको कहा जाता है डाइंग डिक्लेरेशन। तो यहाँ पर ये साबित करना बहुत ज़रूरी है कि वो शख्स मर चुका है या नहीं, ठीक है। उसके, उसका जो सेकंड पैरा है वो देख लें। The fact that the person is dead must be proved by the person proposing to prove the statement. तो फिर उस शख्स को ये ज़-, ज़रूर साबित करना है, ठीक है, कि वो जो है मरने, मरने वाला शख्स जो डाइंग डिक्लेरेशन रिकॉर्ड करने, जि-, जिसकी स्टेटमेंट आपने देनी है, ठीक है, आ रही बात समझ, वो शख्स मर चुका है। आ रही बात, the fact that the person is dead, ठीक है, the fact that the person is dead, हकीकत ये है कि शख्स, एक शख्स जो है वो मर चुका है, मस्ट बी प्रूव्ड। अब इसको आपने पहले साबित करना है by the person proposing to prove the statement, उस शख्स ने साबित करना है जो शख्स आकर कोर्ट में कहे कि मुझे वो शख्स मरते वक्त ये कह के गया था, तो फिर उसको ये साबित करना है कि वो शख्स मर चुका है, ठीक है, before evidence is given of the statement. ये मतलब जो ये स्टेटमेंट है, ये गवाही देने से पहले इसको ये साबित करना है। कैसे, ये हमारे पास किससे डील करता है, ये आर्टिकल जो वन थर्टी, 131 जो आर्टिकल है ना, ठीक है, उसके सेकंड जो पैराग्राफ है, ठीक है, उससे डील करता है। आ रही बात समझे? इसको हम, मैं आपको मिसाल के तौर पर समझ, समझा देता हूँ। कोई ए आता है कोर्ट में आकर कहता है कि साहब मैं डाइंग डिक्लेरेशन रिकॉर्ड करवाना चाहता हूँ, किसकी, एक्स की, कि एक्स मरते वक्त मुझे ये कह के गया था। तो कोर्ट ने कहा ठीक है आप भले रिकॉर्ड करवाएँ, पर पहले आप ये साबित करें कि एक्स जो है वो मर चुका है, उसका प्रूफ लेकर आएँ, क्योंकि आप तो कह रहे हैं कि एक्स मर चुका है और एक्स मरते वक्त मुझे ये कह के गया था, तो फिर हम कैसे मान लें आपकी पहले डाइंग डिक्लेरेशन। ठीक है आपकी डाइंग डिक्लेरेशन हम मानते हैं, पर पहले आप ये साबित करो कि एक्स वाकई मर चुका है, ठीक है, ये बात है। तो फिर ये इलस्ट्रेशन ए जो है वो किससे रिलेटेड है, related to sub article 2, illustration A related to sub article 2, ठीक है, ऑफ आर्टिकल 131, ठीक है, आर्टिकल 131। यहाँ तक बात क्लियर है। अब देख लेते हैं हम इलस्ट्रेशन बी। इलस्ट्रेशन बी भी ये, ये भी हमारे पास रिलेटेड करता है सब आर्टिकल 2 से 131 के। It is propose to prove by a copy the contents of a document said to be lost. कोई शख्स आता है कोर्ट में और कोई हमारे पास ये साबित करने की जो है वो गवाही देना चाहता है कुछ साबित करने के लिए कि कोई कापी है मेरे पास जो कि असल डॉक्यूमेंट्स, जिसके असल डॉक्यूमेंट्स खो चुके हैं, उसको साबित करने के लिए मुझे इजाज़त दी जाए कि मैं उस पर गवाही दूँ। It is propose to prove, ठीक है, ये स, को, कोई फैक्ट साबित करने के लिए ख्वाहिश दिखाई जाए बाय अ कॉपी, कोई ऐसी फ़ोटो कॉपी पेश की जाए, ठीक है, the contents of a document said to be lost, जिसके बारे में कहा जाए कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो खो चुके हैं, वो गुम हो चुके हैं, ठीक है। तो आइए हम इसके बारे में देख लेते हैं आगे क्या कहता है इसके बारे में। The fact that the original is lost must be prove. अब हकीकत ये है कि जो ओरिजिनल जो है वो गुम हो चुके हैं, पहले आप वो साबित करें। By the person proposing to produce the copy before the copy is produced. पहले आप कॉपी पेश करें कोर्ट में, ठीक है, आ रही बात समझ। उससे पहले आप ये साबित करें कि जो कॉपी आप कोर्ट में पेश करना चाह रहे हैं वो डॉक्यूमेंट्स वाकई में गुम हो चुका है। कैसे? कोई ए आता है कोर्ट में, आकर कहता है कि सर जी ये फ़ोटो कॉपी है, ठीक है, ये फ़ोटो कॉपी है और इसका ओरिजिनल जो है वो खो चुका है, इसका ओरिजिनल जो है वो हमसे गुम हो चुका है, अब ये फ़ोटो कॉपी पर मेरी गवाही रिकॉर्ड की जाए। कोर्ट कहेगी ए साहब आप पहले ये रिकॉर्ड करो, ये साबित करो कि इसका कोई ओरिजिनल भी था जिससे आपने फ़ोटो कॉपी बनाई, ठीक है, इसका ओरिजिनल गुम कैसे हो गया ये हमें साबित करके दिखाओ कि ये आपके पास ओरिजिनल था और वो आपसे गुम हो चुका है, ठीक है, क्योंकि आप जो गवाही जो देना चाह रहे हैं ये एक ऐसा हकीकत है जो दूसरे हकीकत पर दारोमदार रखता है। पहले आप दूसरे वाला जो है ना हकीकत वो साबित करो। आ रही बात समझ में? यहाँ तक बात क्लियर है? तो मतलब ये किससे रिलेटेड करता है? आर्टिकल इलस्ट्रेशन 2 जो है वो रिलेटेड है हमारे पास सब आर्टिकल 2 से ऑफ 131 आर्टिकल, ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हैं हम हमारे पास जो, अ, इलस्ट्रेशन सी जो है उस पर चले जाते हैं। इलस्ट्रेशन सी, इलस्ट्रेशन सी हम देखते हैं कि इलस्ट्रेशन सी हमारे पास क्या बात करता है। A is accused of receiving stolen property knowing it to have been stolen. A जो है, ए क्या है, ए अक्यूज्ड है, मतलब ए जो है वो क्या है, मुजरिम है, किस चीज़ का मुलजिम है, किस चीज़ का, कि उसने चोरी की जो है वो प्रॉपर्टी खरीद की है जानते हुए कि ये चोरी की है। It is propose to prove that he denied the possession of the property, मगर इसने ख्वाहिश दिखाई कि सर मुझे इजाज़त दी जाए कि मैं साबित करूं कि ये मेरे पास पोजीशन थी ही नहीं, वो प्रॉपर्टी मेरे पास थी ही नहीं जो ये दिखा रहे हैं कि इससे प्रॉपर्टी निकली है, ठीक है। तो हमारे पास बात क्या है, आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर अब क्या होगा इसके अंदर। तो फिर the relevancy of the denial depends on the identity of the property. तो फिर जो ये डिनाई कर रहे हैं ना, वो दारोमदार रखती है आइडेंटिफिकेशन पर कि पहले ठीक है आप भले इसको इनकार करें कि आपके पास ये प्रॉपर्टी नहीं थी, पहले पर पहले आप देख लें जो प्रॉपर्टी आप पर लगाई गई है, जिस पर आपका चोरी का इल्ज़ाम है, देख लें क्या पता वो प्रॉपर्टी हो आपके पास, आपसे पास से निकली हो, ठीक है। The court may in its discretion, तो फिर कोर्ट की मर्ज़ी है, either require the property to be identified before the denial of the possession, कि प्रॉपर्टी जो है पहले आप पहचान ले, ठीक है, उसकी जो पोजीशन है उसका कब्ज़ा जो है उसको इनकार करने से पहले आप उसको पहचान ले, is proved or permit the denial of possession, या फिर पहले आप इनकार कर लें कि मेरे पास ऐसी कोई पोजीशन थी ही नहीं, ऐसी चीज़ जो ये दिखा रहे हैं कि इसके कब्ज़े से निकली है वो सर जी मेरे पास थी ही नहीं, या फिर कोर्ट ऐसी इजाज़त दे दे कि पहले आप ये इनकार कर दें, to be proved before the property is identified, जब वो प्रॉपर्टी को पहचानने से पहले ही। अरे बस समझ, आपको बात समझ आई ये पता नहीं। कोई ए है, ए पर ये इल्ज़ाम है कि ए ने ये हमारे पास मोबाइल चुराया है, क्या है, कौन सा मोबाइल चुराया है, इन्होंने ये आईफोन चुराया है, ठीक है, ये इन्होंने आईफोन चुराया है, ठीक है। तो फिर ए ये फ़ोन आईफोन जो है को हमारे पास ए के कब्ज़े से निकला है, ये इन पर इल्ज़ाम है, ये जो ए जो है ये मुलजिम है मोबाइल चोरी करने का, यही इस पर इल्ज़ाम है कि इसने जानबूझकर ये प्रॉपर्टी अपने कब्ज़े में रखी कि ये जो प्रॉपर्टी चोरी की है फिर भी इसने अपने पोजीशन में रखी थी, मतलब ये चोर नहीं है इसका मतलब इसने चोरी की प्रॉपर्टी अपने पास रखी, ठीक है। अब ए कहता है कोर्ट में कि जज साहब मुझे इजाज़त दी जाए कि मैं साबित कर दूं इस बात को कि ऐसा कोई मोबाइल मेरे पास नहीं था, ठीक है, ऐसा कोई आईफोन मेरे पास था ही नहीं, ना ही मैंने कभी आईफोन देखा है कोई। तो फिर ये कोर्ट जो है वो कोर्ट ये कहेगी कि आप पहले आईफोन देख लें उसके बाद आप जो है इसको इनकार करें, ठीक है। या फिर कोर्ट ये भी कह सकती है कि ठीक है आप पहले इनकार कर दें फिर आप जो है वो आईफोन देख लें। सिंपल है बहुत, यहाँ तक बात क्लियर है। मतलब पहले जो पोजीशन है उसको हमारे पास इनकार कर दे, या फिर जो हमारे पास प्रॉपर्टी है, जो आईफोन है, उसकी आइडेंटिफिकेशन कर ले उसके बाद, ठीक है, दोनों में से कोई भी हो सकता है, ठीक है। या तो पहले पोजीशन डिनाई करे, बाद में जो है आइडेंटिफिकेशन हो जाए, या पहले आइडेंटिफिकेशन हो जाए फिर पोजीशन डिनाई करे। यहाँ तक बात क्लियर है। तो फिर ये किससे रिलेटेड करता है, ये रिलेटेड टू हमारे पास sub article 3 of article 131। यहाँ तक बात क्लियर है। उसके बाद चले जाते हैं आर्टिकल हमारे पास इलस्ट्रेशन नंबर डी पर। इलस्ट्रेशन डी बात करता है it is proved to prove a fact A which is said to have been cause or effect of a fact in issue. कोई ऐसा फैक्ट, ऐसा हकीकत साबित करना चाहता है जो कि किसी फैक्ट इन इशू, फसाद की जड़ का सबब हो या उसका जो है इफेक्ट हो उन पर, ठीक है, ऐसा हकीकत पेश करना चाहता हो, ऐसा हकीकत साबित करने चाहता हो, ठीक है। There are several intermediate facts, उसके अलावा भी काफ़ी जो है बीच में हकीकतें हैं छोटी मोटी, बी, सी और डी। एक ए है हकीकत, ए एक ए फैक्ट है, दूसरा बी भी है, सी भी है और डी भी, ये चार हकीकतें हैं। Which must be shown to exist before the fact A, जिसको ये दिखाया, जाहिर कर दिया गया है कि ये जो हकीकत ए जो है ना, ये इनसे, इनसा क्या है, इनसे मिलते हैं। Can be regarded as the cause और effect of the fact in issue, जिसको ये जो फैक्ट इन इशू से उसका कॉज या फिर उसका इफेक्ट भी ये बन सकते हैं। The court may either permit A to proved before B, C or D is proved. Court ये इजाज़त दे सकती है कि पहले आप ए हकीकत को साबित करें, बी, सी और डी हकीकत को साबित करने से पहले। Or may require proof of B, C, B, C and D before permitting proof of A. या फिर कोर्ट ये भी कह सकती है पहले आप ये करें कि बी, सी और डी जो हकीकतें हैं ना, इसको आप साबित कर लो, ठीक है, उसके बाद जो है ए को साबित करना। ये बात क्लियर है, बिल्कुल सिंपल है। अगर फिर भी आपको किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आज हमने डिस्कस किया, हमारे पास जो लेक्चर था 69 के अंदर, आज हमने क्या डिस्कस किया, आज हमने डिस्कस किया article 130 से लेकर 131 तक, ठीक है, 131 तक। डीएस, फिर भी अगर आपको यहाँ पर किसी किस्म की कन्फ्यूजन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.